दोस्तों आज कल डेंगू का कहर बढ़ता ही जा रहा है। शायद ही कोई ऐसा घर हो जहां डेंगू ने आकरमन ना किया हो। और डॉक्टर के पास इसका कोई इलाज नहीं है। वो सिर्फ ग्लूकोस की बोतल चड़ा देते हैं और साथ में एंटिबायटिक्स इंजेक्शन औ शरीर में हर रोज हजारों प्लेटलेट्स के तूटने और निर्माण होने की प्रक्रिया चलती रहती है। प्लेटलेट्स की संख्या 1.5 लाक से कम होने पर उसे प्लेटलेट्स की कमी या थ्रॉंबो साइटोपीनिया कहा जाता है। डेंगू में जो देखने में आ रहा है वो है प्लेटलिट्स का लगातार कम होने की समस्या का गंभी रूप ले लेना। समाने तह एक स्वस्त व्यक्ति के शरीर में डेड़ लाग से साड़े चार लाग प्लेटलिट्स होते हैं। प्लेटलिट्स की संख्या 50,000 से कम होने पर रोगी की जान को खत्रा हो सकता है। अब रोगी को तुरन तुपचार करना चाहिए। तो दोस्तों आए जानते हैं कुछ आयरवेदेक और घरेल्यू नुस्खें जिससे आप अपने प्लेटलिट्स की संख्या बढ़ा सकते हैं। इसमें सबसे पहले है पपीता जी हां दोस्तों प्लेटलिट्स की संख्या बढ़ाने के लिए पपीते के पत्तों का रस सफलता पूर्वक प्रयोग किया जा रहा है 2009 में मलेशिया में हुए एक अध्यन में ये निशकर्ष निकाला गया कि डेंगू बुखार में ताजे और स्वस्त पपीते के पत्तों का रस देने पर प्लेटलिट्स काउंट बढ़ने में सहायता मिलती है पपीते के पत्ते का रस आप अपनी शमता के अनुसार दस से बीस मिलिलीटर दिन में दो से तीन बार ले सकते हैं अगर आपको इसे पीने से उल्टी होती है तो ये नहीं लेना चाहिए पपीते का फल खाते समय पका हुआ फल ले और उसे खा ले दूसरा है गेहु ज्वारा याने की वीट ग्रास प्लेटलिट्स काउंट बढ़ाने के लिए आप गेहु की घास का उपयोग भी कर सकते हैं देड़ सो एमेल स्वच्छ और ताजे गेहु की घास का जूस पीने से केवल प्लेटलिट्स ही नहीं बलकि हीमोगलोबिन, सफेद रक्त पोशी और रोग प्रतिकार शक्ती बढ़ाने में भी सहायता होती है तीसरा है चुकंदर दोस्तों चुकंदर में प्रचुर मात्रा में एंटी ओक्सिरेंट्स होते हैं और साथ में इसका सेवन करने से हीमोगलोबिन और प्लेटलिट्स की मात्रा बढ़ने में भी सहायता मिलती है रोगी को इसकी स्वादेश्ट और पाचक सबजी बना कर खिला सकते हैं या फिर इसका 10 ml ताजा जूस रोगी को दिन में 3 बार पिला सकते हैं चौथा तरीका है कद्दू याने की पंपकिन कद्दू में प्रचुर मात्रा में विटमिन के होता है प्लेटलिट की तरह विटमिन के भी शरीर में रक्तिस्त्राव होने पर खून को जमाने का काम करता है आप रोगी को कद्दू की सबजी बना कर दे सकते हैं प्लेटलेट्स बढ़ाने में बहुत एहम रोल अदा करता है। इसे लेने का तरीका है कि 10 गिलोई की बेल के टुकडे तोड़ कर उसे 1.5-2 लीटर पानी में उबालें। लाब मिलते हैं। गिलोई का रस लेने के 30 मिनट तक रोगी को कुछ भी ना दें। अगला तरीका है कीवी। कीवी फल में प्रचूर मात्रा में विटमिन C, E और पॉलिफेनॉल होता है। रोजाना एक कीवी सुभह और शाम खाने से प्लेटलेट की संख्या तेजी से बढ़ हैं। इसे खाने से गैस भी नहीं बनती और रोगी का पाचन भी सुधरता है। अगर अनार का जूस देना है तो इसे घर पर ही तयार करें और उसके बाद डेंगू से पीडित व्यक्ति को जरूर दें। दोस्तों हमारे शरीर में पानी का बड़ा महत्व है। शरीर में रक प्योगी सला हैं जिनने आप नोट कर सकते हैं। प्लेटलेट्स की संख्या कम होने पर पेट के अंदर की तवचा लाल हो जाती हैं जिससे एसिडिटी और गैस की समस्या बढ़ जाती है। ऐसी हालत में रोगी को कच्चा भारी तीखा और मसालेदार नहीं देना चाहिए। चाय, कॉफी, शराब और धुम्रपान से दूर रहना चाहिए। रोगी को एक साथ अधिक आहार देने की जगे थोड़ा थोड़ा आहार हर 20-30 मिनट में देते रहें। प्लेटलेट्स कम होने पर बिना डॉक्टर की सलाह से कोई भारी दवा या चून लेने से हानी हो सकती ह यदि रोगी तुलसी के पत्ते और पुदीना की पत्ती मूँ में रखे तो मूँ का स्वात बिगड़े बिना वो जल्दी स्वस्थ हो सकता है। छोटी इलाइची के बीज मूँ में रखे और चूसते रहें। ये भी प्लेटलेट्स की संख्या को मेंटेन करते हैं और घट जाँ ख्यूस्थ होूद झाल धुलसी है।